Hello friends, welcome back to my channel Charu stitch creation. So friends, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी पफ स्लीव्स की कटिंग। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने इस कपड़े को फोर फोल्ड में रख लिया है और उसके बाद यहाँ पे मैंने निशान लगाया है साढ़े दस इंच का। तो साढ़े नौ इंच हमारी sleeves की लेंथ है, वन इंच मार्जिन है और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं साढ़े तीन इंच मैंने इस तरह से निशान लगा लिया है। अब हमें यहाँ पे निशान लगाना है आर्म होल की गोलाई का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो हमारे ब्लाउज़ की आर्म होल की गोलाई है नौ इंच है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे नौ इंच पे निशान लगा लिया है और उसके बाद उसका सेंटर कर लेंगे। तो उसके बाद हम यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पे हमने लेंथ का निशान लगाया था वहाँ से हमें निशान लगाना है चार इंच का। साढ़े तीन या चार इंच आप अपनी पफ स्लीव्स के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे एक बॉक्स बना लेना है। तो इस तरह से हम मैंने यहाँ पे बॉक्स बना लिया है। अब हमें यहाँ पे निशान लगाना है। तो देख सकते हैं आप, इस निशान को हमें ऊपर की तरफ से इस तरह से लगाना है और जो हमारा बॉक्स बना है, जहाँ पे बॉक्स का कॉर्नर है, वहाँ से ले जाते हुए हमें नीचे जो हमारा फिटिंग का निशान है वहाँ तक मिला लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से हमारे निशान लग चुका है और जो निशान हमने लगाया है बॉक्स के कॉर्नर का, वहाँ तक हमें इस तरह से प्लेट्स डालनी होती हैं। तो अब हम इसकी कटिंग भी कर लेंगे। तो कटिंग करने से पहले फ्रेंड्स, यहाँ पे आप दो इंच का जो मार्जिन है उसे उसका निशान लगा लीजिए और उसके बाद नीचे की तरफ मोहरी का निशान हम यहाँ पे लगाएंगे छः इंच पे। बारह इंच हमारी मोहरी है, उसका सेकंड पार्ट हम यहाँ पे रखेंगे छः इंच और यहाँ पे हमें निशान लगा लेना है। तो यहाँ पे हमारा निशान जो लग रहा है ये है जो मार्जिन है उसका, और उसके बाद यहाँ पे जो हमारा निशान लग रहा है ये निशान हमारी सिलाई का है और इस निशान को हमने आप देख सकते हैं हल्का सा राउंड दिया हुआ है। तो इसी तरह से हमें अच्छी फिटिंग के लिए इस तरह से राउंड दे देना है। तो यहाँ पे इस तरह से राउंड देने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जो कटिंग का निशान मैंने लगाया है उसके ऊपर हमें यहाँ पे कटिंग कर लेनी है और यहाँ पे इस तरह से हमें इस तरह से घुमाते हुए इसे भी कट कर लेना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से हमारी कटिंग हो चुकी है। हमें यहाँ पे सेंटर का निशान लगाया था इस तरह से, उसी सेंटर के निशान पे ही हमने इस तरह से मार्किंग की है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने अंदर की साइड की जो हमारी आर्म होल की गोलाई होती है वो कट नहीं की है, क्योंकि यहाँ पे हमारी पफ स्लीव्स बनती है। तो इस तरह से पफ स्लीव्स बनती हैं तो उस पर हमें आगे की तरफ वाली गोलाई नहीं देनी होती है। तो यहाँ पे इस तरह से हमें प्लेट्स लगा लेनी है।
और इस तरह से प्लेट्स लगाने के बाद हम यहाँ पे इसे नापते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी आर्म होल की गोलाई थी नौ इंच, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं नौ इंच फिट आ रहा है। अगर हमारी आर्म होल की गोलाई कम होती है तो हम यहाँ पे एक प्लेट्स कम कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कॉर्नर वाला निशान था वहाँ पे मैंने इस तरह से कट लगा लिया है। अब इसे हम खोल लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं खोलने के बाद इसका कुछ इस तरह का शेप आया हुआ है। अब यहाँ पे हमने ले लिया है मेन फैब्रिक, इसके ऊपर हमें अस्तर को रखना है। जो हमने sleeves कट करके रखी है उसे हमें यहाँ पे इस तरह से रख लेना है और इसके ऊपर इसी के शेप में मार्जिन छोड़ते हुए हमें कटिंग करनी है। तो थोड़ी दूरी पर मैंने यहाँ पे इसे इस तरह से कट किया है और जो हम जब हम इसके ऊपर इसे स्टिच कर लेंगे तो आगे का जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से मैंने मेन फैब्रिक फैला लिया है और उसके ऊपर यहाँ पे मैंने इस तरह से sleeves का अस्तर इस तरह से रख लिया है। जो निशान है वो मैंने नीचे की तरफ रख कर लिए हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारी मेन फैब्रिक है उस पर इस तरह से बॉर्डर है, इस बॉर्डर को हमें निकाल लेना है। तो ये बॉर्डर हमने निकाल लिया है क्योंकि इसमें बहुत कच्ची सिलाई थी तो उस तरह से ही उधेड़ लिया है। आप चाहें तो उसे अगर आपके ब्लाउज़ में पक्की मशीन लगाई हो अगर लेस के ऊपर तो उसे आप बहुत ही सावधानी से निकालें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से हमें हाफ इंच पे इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। अस्तर मैंने नीचे की तरफ कर लिया है और मेन फैब्रिक ऊपर की तरफ है। तो इस तरह से अगर आप इसमें सिलाई लगाएंगे तो जो हमारा अस्तर है वो खिंचता है, वो खिंचेगा नहीं। और यहाँ पे जो हमारा मेन फैब्रिक है उसका जो साइड है पक्की साइड की तरफ मैंने यहाँ पे सिलाई लगानी शुरू की है। तो यहाँ पे जो मेन फैब्रिक है वो खिंचेगा नहीं। तो जो हमारी सिलाई है, जो हमारा कपड़ा है, कोई भी खींचने वाला नहीं है। तो इस तरह से हमारी फिनिशिंग आ जाएगी सिलाई करते समय। तो अब हमें इसे पलट लेना है और पलटने के बाद ऊपर की तरफ अस्तर की साइड पे हमें इस तरह से ऊपर की तरफ फिर से सिलाई लगा लेनी है। और इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब हम इसे फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से हमारे जो ब्लाउज की फिनिशिंग है कुछ इस तरह से आई है। अब हमें यहाँ पे इसे इसमें फिर से अटैच कर लेना है और फिर से मैं नीचे की तरफ एक सिलाई और लगा लूँगी। तो यहाँ पे इस तरह से सिलाई लगा लेनी है, पूरे ही अस्तर को इस कपड़े पे अटैच कर लेना है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे मेन फैब्रिक में हमारा जो अस्तर है वो अटैच हो चुका है। अब हमें इसे जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है फैब्रिक का उसे कट कर लेना है।
अब यहाँ पे हमारा जो अस्तर है वो अटैच हो चुका है। अब जो हमने फिटिंग का निशान लगाया था उस पर इस तरह से कट लगा लेना है और यहाँ पे भी हमें इस तरह से कट लगाना है क्योंकि हमें जो चुन्नटें डालनी है वो इसी एरिया पे डालनी है। तो जो आप देख सकते हैं इस तरह का जो एरिया हमारा राउंड शेप में आया हुआ है, यहीं पे हमें प्लेट्स डालनी है। तो अब हम इसका भी एक बार सेंटर कर लेंगे और सेंटर करने के बाद सेंटर पे हम इस तरह से कट लगा लेंगे। और यहाँ पे हमने कट लगा लिए हैं। अब हमने जो यहाँ पे कट लगाया था आप देख सकते हैं जो एक राउंड शेप में जो भी बचा हुआ कपड़ा है आगे की तरफ पे, वहाँ पे हमें इस तरह से बारीक बारीक चुनटें डालनी है। और यहाँ पे हमारी चुनटें डल चुकी हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस तरह से इसका शेप आया हुआ है। अब हमें यहाँ पे नीचे की तरफ जो लेस है उसे लगा लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से इसकी प्लेट्स आई हुई हैं। अब हम यहाँ पे लेस अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी लेस अटैच हो चुकी हैं और जो आगे की तरफ का वेस्ट लेस है उसे हम कट कर लेंगे। और अब हम यहाँ पे लगा लेंगे निशान इसकी फिटिंग का। जो हमारी मार्किंग पहले से हो रखी है उसी के ऊपर हम यहाँ पे स्टिच कर लेते हैं। और यहाँ पे फिटिंग लगाते समय एक सिलाई एक्स्ट्रा लगा लें ताकि अगर sleeves टाइट हो तो उसे खोल लिया जाए। तो यहाँ पे हमारी sleeves में फिटिंग लग चुकी है। अब हमें यहाँ पे इसे अपनी ब्लाउज़ में अटैच कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से जो हमारा शोल्डर की साइड का जो हिस्सा है वहीं पे हमें निशान लगा लेने हैं sleeves में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चौक से मैं इस तरह से निशान इस पे लगा रही हूँ। तो इस निशान को हमें जो हमारे ब्लाउज का शोल्डर है वहाँ पे लगाकर ही सिलाई शुरू करनी है। और जो हमारे पफ हैं वो हमारे कंधे की साइड पे सेंटर पे आने चाहिए, दोनों तरफ बराबर होने चाहिए, जिससे फिनिशिंग अच्छी आएगी ब्लाउज़ की sleeves की। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं तो आधे इंच की दूरी पे मैं इस तरह से sleeves को अटैच कर रही हूँ। और यहाँ पे जो हमारा मार्जिन वाला हिस्सा है इसे मैंने इस तरह से फोल्ड कर लिया है नीचे की तरफ वाले हिस्से को। और अब यहाँ पे ऊपर वाले हिस्से को भी मैं इसी तरह से फोल्ड कर दूँगी और इसके ऊपर सिलाई कर दूँगी।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी sleeves अटैच हो चुकी है। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.